वेल तो hey guys welcome to my channel Manish Pankaj. तो वेल इस वीडियो में बात करने वाले कि हमें SummerSlam 2022 के अंदर काफ़ी बड़े चेंजेस देखने को मिल सकते हैं एंड SummerSlam 2022 को लेकर काफ़ी बड़ी अपडेट देखने को मिली है। सो इस थिंग के ऊपर डिटेल में बात करेंगे एंड Roman Reigns यहाँ पर रिवील करते हुए दिखाई देते हैं कि वो क्यों इतना टाइम ऑफ लेते हैं और क्यों वो टाइम ऑफ लेने वाले हैं WWE की तरफ से। सो इस थिंग को भी लेकर एक काफ़ी बड़ी अपडेट देखने को मिली है and Roman Reigns Brock Lesnar के साथ में LAST MATCH लड़ना चाहते हैं एंड इस हफ्ते की मंडे नाइट Raw की हमें VIEWERSHIP कितनी देखने को मिली है एंड और भी अच्छी खासी अपडेट्स होने वाली है इस वीडियो के अंदर। टिकट सेलिंग भी देखने को मिल चुकी है SummerSlam 2022 की, तो काफी कुछ होने वाला है इस वीडियो के अंदर। तो भाई वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, जरा भी मिस मत करना एक भी पार्ट। तो भाई शुरू करते हैं और उससे पहले जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई क्या कर रहे हो यार, आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती हैं। सो ऑफकोर्स भाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ओके तो चलते हैं फिर टॉपिक पे आते हैं। So first of all first update की बात कर ले तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है रिया रिप्ली की तरफ से। सो रिया रिप्ली हमें यहाँ पे Twitter अकाउंट पे अपने ट्रोल करते हुए दिखाई देती है रे मिस्टीरियो को, जहां पर वो ट्वीट करके कहती हैं कि booyaka booyaka I am your puppy, जैसा कि आप यहाँ पे ये ट्वीट देख सकते हो। सो रिया रिप्ली यहाँ पर जो कि Eddie Guerrero and Rey Mysterio के एंट्रेंस को पोक करते हुए दिखाई देती है, एडी गेरेरो के उस टी शर्ट को लेकर जो हमें I am your puppy का देखने को मिलता है। तो ये कुछ हमें यहाँ पे ट्रोल देखने को मिलता है रिया रिप्ली की तरफ से। सो अगली अपडेट की तरफ बढ़ते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है इस साल के SummerSlam के टिकट सेलिंग को लेकर। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि SummerSlam के टिकट सेलिंग हमें लेटेस्ट देखने को मिल चुके हैं। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि हमें यहाँ पे जो टोटल कैपेसिटी देखने को मिल रही है वो सैंतीस हजार सात सौ बावन यानी कि thirty seven thousand seven hundred and fifty two है और यहाँ पे जो टिकट सेल होते हुए दिखाई दे चुके हैं वो thirty four thousand two hundred and forty eight यानी कि चौंतीस हज़ार दो सौ अड़तालीस है और जो टिकट अभी फिलहाल के टाइम पे बाकी हैं वो तीन हज़ार पाँच सौ चार यानी कि थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड and four यानी कि इतने ही टिकट्स यहाँ पर बाकी रह चुके हैं, जो कि हमें ये टिकट जल्द ही सेल होते हुए दिखाई दे जाएंगे क्योंकि SummerSlam अभी फिलहाल हमें कुछ ही दिनों दूर रह चुका है। तो हमें यहाँ पे ये जो टिकट्स हैं ये पूरी तरीके से सोल्ड आउट होते हुए दिखाई दे जाएंगे, जो कि ऑफकोर्स काफ़ी बढ़िया बात हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो अगली अपडेट की तरफ बढ़ते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है इस हफ्ते के मंडे नाइट Raw के VIEWERSHIP की तरफ से। सो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि इस हफ्ते का जो हमें मंडे नाइट Raw देखने को मिला था जो कि आधा अधूरा ट्रिपल एच के कंट्रोल में था, लेकिन पूरा थोड़ा विंस मैकमैहन के कंट्रोल में था, लेकिन हमें जो Raw देखने को मिला था वो काफ़ी बढ़िया Raw देखने को मिला था शुरुआती से लेके एंड तक। और यहाँ पर जो VIEWERSHIP देखने को मिली है वो 1.901 मिलियन VIEWERSHIP देखने को मिली है। यस 1.901 की मिलियन की VIEWERSHIP हमें यहाँ पे देखने को मिली है, जो कि VIEWERSHIP यहाँ पे बढ़ते हुए दिखाई दी है, जो कि काफ़ी बढ़िया बात है और 2 मिलियन के काफ़ी करीब आ चुकी है। तो होप करते हैं कि हमें 2 मिलियन जल्दी ही से क्रॉस करते हुए दिखाई दे जाए, जो कि काफ़ी बेस्ट होगा। सो अगली अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है विंस मैकमैहन की तरफ से।
सो विंस मैकमैहन के अनप्रोफेशनल बिहेवियर को लेकर काफ़ी लोग जो कि यहाँ पे रिवील करते हुए दिखाई देते हैं रिसेंट में, जो कि विंस मैकमैहन के रिटायरमेंट के बाद, जहाँ पर मतलब लोगों का ये कहना था कि अनप्रोफेशनल बिहेवियर हमें देखने को मिलता था बैक स्टेज में, जो कि राइटर्स के साथ में विंस मैकमैहन का काफ़ी अलग अलग नाम से बुलाया करते थे। तो ये कुछ हमें यहाँ पे रिवील करते हुए दिखाई देते हैं। जो नाम से ऐसे बुलाया करते थे वो नाम जो कि टीवी टैपिंग्स पे भी ले नहीं सकते थे। सो ऐसे और भी अनप्रोफेशनल बिहेवियर देखने को मिलते थे विंस मैकमैहन के, जो कि हमें टीवी टैपिंग्स पे पता नहीं चलती थी। तो ये कुछ हमें यहाँ पे WWE के राइटर्स जो कि रिवील करते हुए दिखाई दे रहे हैं। सो अगली अपडेट की बात करें तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है मॉन्टेज फोर्ड की तरफ से। सो मॉन्टेज फोर्ड यहाँ पर दी ऊसोस को लेकर काफी इंटरेस्टिंग थिंग जो कि कहते हुए दिखाई देते हैं बियांका ब्लेयर को, जहां पर मॉन्टेज फोर्ड का ये कहना था कि जो दी ऊसोस हैं वो ट्विंस ब्रदर नहीं है, यानी कि जो ट्विंस हैं वो ऊसोस बिल्कुल भी नहीं है। तो ये कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है, यानी कि मॉन्टेज फोर्ड का मानना था जो कि बियांका ब्लेयर के साथ में प्रैंक करते थे कि दी ऊसोस ट्विंस ब्रदर्स नहीं है। तो ये कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। Okay so next one update की बात करें तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है विंस मैकमैहन के शॉर्ट टर्म मेमोरी के प्रॉब्लम को लेकर। तो सीन रॉस की तरफ से अपडेट हमें यहाँ पे ये देखने को मिल रहा है कि जो विंस मैकमैहन है उनको शॉर्ट टर्म मेमोरी प्रॉब्लम थी उनके बुकिंग को लेकर। तो ये कुछ हमें यहाँ पे अपडेट देखने को मिल रहा है। वैसे भाई मुझे तो ये एक भद्दा सा मजाक लग रहा है, तो आपका क्या ओपिनियन है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। सो अगली अपडेट की तरफ बढ़ते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है टाइटस ओनील की तरफ से। सो टाइटस ओनील को लेकर अपडेट ये है कि जो टाइटस ओनील है वो हमें फाइटफुल के इंटरव्यू में रिवील करते हुए दिखाई देते हैं कि आने वाले समय में वो WWE के लिए हमें रसल करते हुए दिखाई देंगे। अभी तक उन्होंने रसल करना नहीं छोड़ा है, वो हमें रसल करते हुए दिखाई देंगे, रिंग के अंदर अपनी वापसी जरूर करेंगे। तो ये कुछ हमें यहाँ पे टाइटस ओनील जो कि बताते हुए दिखाई देते हैं। सो अगली अपडेट की तरफ बढ़ते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है लिव मॉर्गन की तरफ से। सो लिव मॉर्गन जो कि रिसेंट के इंटरव्यू में बताते हुए दिखाई देती है कि जब उन्होंने सुना, जब उन्होंने देखा कि विंस मैकमैहन रिटायर हो चुके हैं तो उनको काफ़ी बड़ा शौक लगा, क्योंकि उनको लग नहीं रहा था कि जो कि विंस मैकमैहन वो रिटायरमेंट लेंगे भी। तो ये कुछ हमें यहाँ पे लिव मॉर्गन बताते हुए दिखाई देती है। और सेम हमको भी यही लग रहा था कि भाई विंस मैकमैहन कभी रिटायरमेंट लेंगे नहीं, लेकिन हमें रिटायरमेंट देखने को मिल गया। तो अगली अपडेट की तरफ बढ़ते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है विंस रूसो की तरफ से। सो विंस रूसो की तरफ से जो कि अजीबो गरीब हमें यहाँ पे जो बातें देखने को मिलती है वो एक बार फिर से देखने को मिली है। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि यहाँ पे विंस रूसो का ये कहना है कि जो हमें विंस मैकमैहन का रिटायरमेंट देखने को मिला है, ये रिटायरमेंट एक तरीके की चाल है, बस मतलब झूठा झूठा यहाँ पे रिटायरमेंट ले लिया है। सो विंस रूसो का यही कहना है कि जो विंस मैकमैहन है अभी भी कंट्रोल उनके हाथ में है, बस ये दिखाया जा रहा है कि वो रिटायरमेंट ले लिए हैं। ये कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है जो कि विंस रूसो बताते हुए दिखाई देते हैं।
वैसे इसके ऊपर कितनी सच्चाई है वो मुझे कमेंट सेक्शन में आप लोग जरूर बता देना। सो अगली अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है जॉन सीना की तरफ से। सो जॉन सीना का हमें डेब्यू देखने को मिलने वाला है फोर्टनाइट के अंदर। तो फोर्टनाइट के अंदर हमें उनका एक कैरेक्टर देखने को मिलेगा, उनका जो हमें कैरेक्टर देखने को मिलता है WWE के अंदर, तो उसी टाइप का हमें जो कि कैरेक्टर देखने को मिलेगा फोर्टनाइट के अंदर, जो कि काफ़ी बड़ी बात और अच्छी बात हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है। और अट्ठाईस जुलाई से हमें ये थिंग देखने को मिलेगा जो कि काफ़ी बेस्ट है। सो अगली अपडेट की तरफ चलते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है बैकी लिंच की तरफ से। सो बैकी लिंच जो कि रिसेंट के इंटरव्यू में रिवील करते हुए दिखाई देती है कि जो विंस मैकमैहन है वो कभी भी टाइम ऑफ तो लेते नहीं, लेकिन मैं यहाँ पे टाइम ऑफ लेने के लिए उनको मना रही थी। और विंस मैकमैहन को जो कि हॉलीडे पे जाने के लिए और टाइम ऑफ लेने के लिए जो कि बैकी लिंच कहा करती थी, तो ये कुछ हमें यहाँ पे बैकी लिंच जो कि रिवील करते हुए दिखाई देती हैं। सो अगली अपडेट की तरफ बढ़ते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि WWE के SummerSlam 2022 की तरफ से। सो SummerSlam 2022 को लेकर काफी बड़ी अपडेट देखने को मिली है। तो जैसा कि आप लोग को बता दूं कि हमें रसल वोट्स की तरफ से काफी बड़ा ट्वीट देखने को मिलता है, जहां पर उनका यह कहना था कि with SummerSlam being his real first show in total control, sources says Triple H would like to make a creative splash at the event, however only if it's makes sense, won't just do something to do it. How about that change of pace already? यानी कि इनका ये कहना है कि हमें मतलब हो सकता है कि ट्रिपल एच इस इवेंट के अंदर जिसके अंदर पहला कंट्रोल उनका पूरा है, मतलब जो हमें पहला पेपर भी देखने को मिलेगा, प्रीमियम लाइव इवेंट देखने को मिलेगा जिसके अंदर ट्रिपल एच का पूरा कंट्रोल होगा, तो इसके अंदर हमें कुछ चेंजेस करते हुए दिखाई दे सकते हैं। ऐसे सोर्सेज की तरफ से अपडेट्स हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। लेकिन हमें ये जो चेंजेस देखने को मिलेंगे तभी चेंजेस देखने को मिलेंगे जब कोई सेंस बनाएगा, तो ये कुछ हमें यहाँ पे बताते हुए दिखाई देते हैं, नहीं तो हमें जो चीज़ें देखने को मिल रही है वही सारी चीज़ें देखने को मिल सकती है। और यहाँ पे हो सकता है कि हमें ट्रिपल एच थोड़े बहुत आइडिया को पॉलिश करते हुए दिखाई दे सकते हैं। सो ओवरऑल जो कि हमें पहले से विंस मैकमैहन जैसा प्लान करके गए हैं SummerSlam के लिए, तो चीज़ें तो हमें वैसी देखने को मिलेंगी, लेकिन हमें ट्रिपल एच यहाँ पर कुछ चेंजेस भी करते हुए दिखाई दे सकते हैं, जो कि हो सकता है अगर उनको सही लगे, अगर सेंस बनाएगा तो, यानी कि हमें कुछ बड़ी चेंजेस भी होते हुए दिखाई दे सकती हैं। तो भाई देखना इंटरेस्टिंग रहेगा ओवरऑल अगर ऐसा कुछ देखने को मिला तो। सो अगली अपडेट की तरफ बढ़ते हैं तो ये अपडेट हमें देखने को मिल रहा है और ये है जो कि Roman Reigns की तरफ से। सो Roman Reigns जो कि हमें रिसेंट के लाइव टुडे के साथ में हमें इंटरव्यू में देखने को मिलते हैं, जो कि एक आई थिंक न्यूज़ चैनल है, तो वहां पर हमें काफी अच्छा खासा इंटरव्यू देखने को मिलता है Roman Reigns का, जहां पर Roman Reigns काफी सारी चीजों को डिस्कस करते हुए दिखाई देते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें यहाँ पे फर्स्ट थिंग जो देखने को मिलती है उसको लेकर हिंट यही देखने को मिल रहा है कि जो Roman Reigns हैं वो Brock Lesnar के साथ में अगेन एक बार फिर से रसल नहीं करना चाहते हैं।
जो भी हमें मैच देखने को मिल रहा है SummerSlam में वो LAST MATCH हमें देखने को मिलेगा। तो ऐसा कुछ यहाँ पर Roman Reigns का कहना भी था और यहाँ पर Roman Reigns हमें Raw में भी यही चीज़ें कहते हुए दिखाई देते हैं कि ये LAST MATCH देखने को मिलेगा। सो Roman Reigns हमें यहाँ पर इंडिकेट करते हुए दिखाई दे रहे हैं कि हमें ये LAST MATCH देखने को मिलेगा Roman Reigns and Brock Lesnar का। और इसके बाद जो कि Roman Reigns भी नहीं चाहते कि वो Brock Lesnar के साथ में लड़ें, तो ये कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और इसके बाद हमें जो कि अपने टाइम ऑफ को लेकर भी हमें यहाँ पे चीज़ें बताते हुए दिखाई देते हैं, जहां पर Roman Reigns का ये कहना था कि जो मैं टाइम ऑफ लेता हूँ वो टाइम ऑफ लेने का मेरा एक कारण है और वो रीज़न ये है कि वो अपने बच्चों को टाइम देना चाहते हैं, तो इसकी वजह से जो उनका शेड्यूल है उसको उन्होंने लाइटर करवाया है। सो मेन रीज़न यही रिवील करते हुए दिखाई देते हैं कि उनके बच्चों की वजह से वो जो कि टाइम स्पेंड करना चाहते हैं उनके साथ में, तो इस वजह से वो हमें यहाँ पे जो कि टाइम ऑफ लेते हुए दिखाई देते हैं। तो ये कुछ हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है एंड जो कि ऑफकोर्स भाई अच्छी बात है और यहाँ पे टाइम ऑफ लेना भी चाहिए फैमिली के लिए। तो यही थिंग हमें यहाँ पे बताते हुए दिखाई देते हैं Roman Reigns. And Roman Reigns का ये भी कहना था कि काफ़ी ज़्यादा हर्ट करता है Brock Lesnar के साथ में लड़ना, क्योंकि ये एक ऐसे सुपरस्टार है जिसका हमें बैकग्राउंड काफ़ी खतरनाक स्ट्रॉन्ग देखने को मिलता है। तो ऐसे में ऐसे सुपरस्टार के साथ में, ऐसे रेसलर के साथ में लड़ना जो कि काफ़ी ज़्यादा हर्ट करता है। तो ये कुछ हमें यहाँ पे Roman Reigns रिवील करते हुए दिखाई देते हैं। एंड ऑल्सो ये भी कहते हुए दिखाई देते हैं कि मैं इतना ज़्यादा डोमिनेट कर रहा हूँ, यही मेरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम होने वाली है और यही एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। तो ये कुछ हमें यहाँ पे Roman Reigns जो कि रिसेंट के लाइव टुडे के इंटरव्यू में बताते हुए दिखाई देते हैं। तो ये कुछ हमें यहाँ पे सबसे बड़ी चीज़ें जो कि रिवील होते हुए दिखाई दी हैं। सो वैसे आप लोगों का क्या ओपिनियन है इन सारी थिंग्स के ऊपर वो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बता देना। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो यार लाइक करो, डिसलाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना कर सकते हो। Instagram एंड Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में है, वहां पर जाके जरूर फॉलो भी कर लेना। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई क्या कर रहे हो यार, आपको यहाँ पे हमेशा लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस मिलती रहती है। सो ऑफकोर्स भाई चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। ओके सो फिर मिलते हैं वैसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।
हर समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।